फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है सो पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी का सेकेंड merit list PG का आ चुका है। अगर आप लोग को चेक करना है तो आप लोग चेक करने के लिए पाटलिपुत्रा के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना आप ट्रेडिशनल और वोकेशनल दोनों का आ चुका है, सिर्फ एक का नहीं आया है, ठीक है। तो आप यहाँ पर जाओगे एडमिशन पोर्टल पर, तो एडमिशन पोर्टल पर जाते ही यहीं पर आपको दिख जाएगा कि यहाँ पर PG traditional merit 2 has been release view cut off और PG self finance merit 2 has been release view cut off. तो आपको यहाँ पर merit list आ चुकी है। तो अगर आपको चेक करना है सबसे पहले इसको हम व्यू Cutoff पर क्लिक कर लीजिए, डाउनलोड हो जाएगा और आपको यहाँ पर जितना मार्क्स होगा उसके बेसिस पर जाके एडमिशन ले सकते हैं। आप जो देखो, एक बात आप अच्छे से समझ लीजिए कि अगर आपने फर्स्ट merit list में आपका नाम था और आपने कर दिया था वहाँ पर आपको उसको स्किप कर दिया था, मतलब कि आपने उसको जो है <clears throat> next Cutoff के लिए अपने आप को स्लाइड अप कर दिया था, तो उस केस के अंदर में अगर आप इस लिस्ट में भी एडमिशन नहीं लोगे तो फिर आपको तीसरा लिस्ट में मौका नहीं मिलेगा। जिनका फर्स्ट लिस्ट में नाम आ गया था और वो सेकेंड लिस्ट के स्लाइड अप किए थे, तो उनको अगर सेकेंड लिस्ट में भी एडमिशन नहीं लेना है तो फिर उनको थर्ड लिस्ट में मौका नहीं मिलेगा, फिर उनको डायरेक्ट मौका मिलेगा स्पोर्ट एडमिशन में। और जिनका फर्स्ट लिस्ट में नाम नहीं आया था, सेकेंड लिस्ट में इस बार नाम आ गया है उनका, और फिर वो चाहे तो स्लाइड अप कर सकते हैं थर्ड लिस्ट के लिए, लेकिन फर्स्ट लिस्ट वाले नहीं कर सकते हैं। और या फिर फर्स्ट लिस्ट में जिनका नाम आया था लेकिन वो एडमिशन ही नहीं लिए, ना स्लाइड अप किए ना एडमिशन लिए, तो उनको भी सेकेंड लिस्ट में उनको मौका नहीं मिलेगा, उनको डायरेक्ट मौका मिलेगा स्पोर्ट एडमिशन, जो स्पोर्ट एडमिशन होने वाला है कुछ दिन के बाद। तो आप फिलहाल फाइनली यहाँ पर आते हैं। यहाँ पर देखिए कि आपको यहाँ पर चेक करना है, तो यहाँ पर पीजी सेल्फ फाइनेंस दोनों का और ट्रेडिशनल का, ट्रेडिशनल मतलब हुआ कि आपको MA, MSc, MCom ये सब हुआ, और पीजी सेल्फ फाइनेंस के अंदर में होगा आपको वोकेशनल कोर्स जैसे कि MBA, MCA ये सब की चीज़ें उसको अंदर में होती है। तो आपको चेक करने के लिए आप इसको चेक कर सकते हैं। आइए मैं दिखा, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हर एक कॉलेज का लिस्ट आ चुका है, जिसके अंदर में आप लोग का यहाँ पर है MCA का, MSc, MCA, मिली सबका आ चुका है। AN college है, फिर BA BD college है, BS college है, कॉलेज ऑफ कॉमर्स है, फिर JD women's college है, नालंदा कॉलेज बिहार से, फिर RLSY college है जो कि पटना और नालंदा में अवेलेबल है। तो यहाँ पर जो Cutoff आप देख सकते हो, जिसके अंदर में आप देखो यहाँ पर कि आपका AN college के अंदर में MA labour and social welfare का जो Cutoff गया है 58%, बाकी किसी भी का इसी के अंदर में है तो आपको होगा, बाकी किसी का नहीं होगा। और AN college में जो MCA है उसका Cutoff गया है आपको 75% अगर नंबर है तो ही हो पाएगा, और बाकी सब कोर्स वाले हो तो 60% तक वालों को BC1 वालों तक को लिया गया है। और यहाँ पर जो ST वाले हैं उनको भी 75 पर ही उठाया है। तो Cutoff काफ़ी हाई गया है AN college के MCA का। और BD college के जी MCA का गया है आपको यहाँ पर मात्र काफ़ी कम गया है BD college के MCA का, जिसके अंदर में फीमेल का 54.33% और मेल का 70% चला गया है, ठीक है। तो एडमिशन लेना वाकई में बहुत ज़्यादा आप मुश्किल जो हो गया, और 67% जो है EWS गया है। तो जिनका भी इसमें एडमिशन नहीं हो पाया है उदास होने की कोई बात नहीं है। अगर आपका इस लिस्ट के अंदर जो नंबर लिखा हो उस नंबर के अंदर में अगर आप आते हैं तो एडमिशन हुआ है, अगर आप नहीं आते हैं तो फिर आपको वेट करना पड़ेगा थर्ड merit list का, ठीक है।
तो ये था आपको यहाँ पर जो मैं आपको बता दिया हूँ। अब चलता हूँ यहाँ पर आपको ये ट्रेडिशनल के अलावा जो ट्रेडिशनल कोर्स के अंदर में, तो यहाँ पर किसी कारणवश से ट्रेडिशनल का यहाँ पर खुल नहीं पा रहा है, लेकिन Cutoff उसी के आसपास गया है, काफ़ी ज़्यादा हाई Cutoff चली गई है, लो Cutoff जाने की तो बात ही नहीं आती है। अब फिलहाल फाइनली जो आते हैं, वैसे एडमिशन सबका हुआ, घबराने की कोई बात नहीं है, एडमिशन हो जाता है नॉर्मली। तो आप लोग अगर टेंशन इस बात का ले रहे हो तो टेंशन छोड़ दो, एडमिशन आप लोग का हो ही जाएगा। अब देखो जिन जिन बच्चों का अगर लिस्ट के अंदर में नाम है तो फिर वो आज तो नहीं दिखाएगा, कल से आपको दिखाना शुरू कर देगा। यहाँ पर अप्लीकेंट लॉगिन लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर कर अपने आप जो आईडी पासवर्ड मिला हुआ है उसको लॉगिन कर लीजिएगा और उस पर जाकर चेक कीजिएगा कि आपको किस कॉलेज में हुआ है। जो आपने 5-10 जो कॉलेज चुना होगा उसी में से किसी एक में हुआ होगा। उसके बाद में आप चाहे तो ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों एडमिशन आप ले सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन आपको वैसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने के लिए, सब कुछ करवाने के लिए आपको जाना ही पड़ेगा। और दूसरी बात यहाँ पे ये है कि सीएलसी की जरूरत नहीं है आपको, सीएलसी अभी नहीं मांगा जाएगा, कुछ दिन के बाद मांगा जाएगा। और उसके बाद में यहाँ देखिए मैं Cutoff ही हम था डाउनलोड हो ही गया ट्रेडिशनल का, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि बहुत सारे कोर्सेज का आया हुआ है, तो आप लोग इसको डाउनलोड करके खुद से भी दे सकते हो। देखो 70%, किसी का भी 50% के आसपास गया ही नहीं है, बहुत बहुत हाई Cutoff गया है अच्छे अच्छे कोर्सेज का। जो बेकार बेकार जिसमें बच्चे काफ़ी कम एडमिशन लेते हैं, फिलोसफी, साइकोलॉजी, उसका Cutoff थोड़ा कम गया है। बाकी सब कोर्स का 60% प्लस ही गया है। जो सेकेंड डिवीजन वाले हैं क्या उनका एडमिशन नहीं होगा? जी हाँ बिल्कुल होगा, चिंता करने की कोई बात नहीं है, लेकिन उनको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, सीटें खाली होगी तो उनकी हो ही जाएगी, थोड़ा वेट करना तो आपको बनता ही है। आप अप्लीकेंट लॉगिन कीजिए, अपना एडमिशन लीजिए, आपको सीएलसी की कभी कोई जरूरत नहीं है, बाद में सबमिट करना है अगर नहीं है आपके पास तो। माइग्रेशन सर्टिफिकेट की भी कोई जरूरत नहीं है अगर patliputra university के ही हैं आप और फिर से पाटलिपुत्र एडमिशन लेना चाहते हैं तो फिर भाई आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। अगर अदर यूनिवर्सिटी के हैं तो माइग्रेशन आपको देना पड़ेगा, लेकिन उसके लिए भी टाइम मिलेगा आपको, तो उसके चिंता मत कीजिए। उसके बाद ऑनलाइन जो मार्कशीट है आपका, ऑनलाइन मार्कशीट के थ्रू जो भी आप एडमिशन ले सकते हैं। अभी अगर कॉलेज में नहीं आई है तो प्रोविजनल भी आप दिखा के एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। तो बस इतना ही था। Thank you so much video admission आने के लिए। अगर आपको आए कोई अपडेट चाहिए तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।